नमस्कार दोस्तों, बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है उन्होंने बताया कि उनकी छोटी बेटी की तबियत खराब है जिसकी वज़े से वो काफी परिशान है वो थोड़ी कमजोर है और रविवार को अचानक वो चोक करने लगी वो सांस भी नहीं ले पा रही थी, मैं और गुर्मीत उसे तुरंट होस्पिटल लेकर भागे पता चला कि जुकाम की वज़े से उसकी नाख ब्लॉक हो गई है वो सांस नहीं ले पा रही थी, उसका ऑक्सिजन लेवल बानवे हो गया था ये क्रेजी था, कैसे हमने घर से अस्पताल तक का सफर तै किया, ये हमें पता है मैं गुर्मीद से बस यही पूछ रही थी कि वो सांस ले रही है ना ये बताते हुए देविना इमोशनल हो गई, उनकी आखों में आसू थे एक्टरस कहती हैं कि वो जितना आसान देखती हैं, उतना नहीं है हर दिन नए चैलेंजिस होते हैं, छोटी बेटी की तब्यात अब थोड़ी बैतर है, वे उसका पूरा ध्यान रख रही है देविना ने ये सब चैलेंजिंग बताया है देविना ने बताया कि उन्हें आजकल हर मिनिट ऐसा लगता है कि उन्हें रोना आ रहा है अक्टरस को लगता है शायद ये पोस्ट मर्डर्म डिप्रेशन भी हो सकता है लेकिन वो कन्फरम नहीं कह सकती कि ऐसा ही है देविना ने फैन से उनकी बेटी के लिए दुआ करने की अपील की है रोने बताया कि वो जल्दी बेटी का फेस रिवील करेंगी पहले वो बाहर की दुनिया में एड्जिस्ट हो जाए दरसल सर्दी का मौसम है और ऐसे में सर्दी जुकाम छोटे बच्चों को लगना जादा आसान होता है क्योंकि छोटे बच्चों की इम्यूनिटी थोड़ी वीक होती है ऐसे में बच्चों को जुकाम में कंजेशन और नोस ब्लॉकिंग की समस्या होना आम होता है लेकिन ऐसे में लापारवाही करना भी काफी खतरनाक हो सकता है इसलिए अगर आपके छोटे बच्चे को जुकाम हो जाए तो आपको तुरंथ ही अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए और उनी के परामर्ष से आपको अपने बच्चे का खयाल रखना चाहिए तो दोस्तों हमारे आज के इस वीडियो में इतना ही उमीद करती हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा हमें कामेंट में जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक एंड चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें वही आपर के जिर्की है मेरा तेरा कामरा नीचे तु थाले हूँ है अच्छा पहले मुबाइल से लेते गरे ए लिए लाओ मत भाये को ने लाओ ना तरहाएं मैं दो बहुत पर लोग यार ने हम रहे क्या बात है शक्रोट हे कि ए एक हाट या कमेंट है क्या है पर जो आपी चाद्री तो इस एक एक बेडि़। है कि अजिए दूरे उपी के एकटे ने करने कर दो आई रिकर्मी निया रेल्जे कि एक एक अडिकर बारा तेले चादी